स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मेरा नाम है पूनम। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। और इस तरीके के देखिए हमारे घर में साड़ी होते हैं या दुपट्टे होते हैं एक्स्ट्रा हमारे पास बच जाते हैं, तो उनका बहुत ही अच्छा Reuse है और इसके लिए कोई सिलाई मशीन की ज़रूरत नहीं है। हम लोग हाथों से इस चीज़ को बहुत अच्छे से बना सकते हैं। तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने साड़ी ले ली है, काफ़ी पुरानी साड़ी है और इस तरीके से देखिए मैंने इसको लेंथ में डबल फोल्ड किया है और उसके बाद फिर मैं इसको एक और फोल्ड कर लूँगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं 4 इक्वल पार्ट्स बनके तैयार हो गए हैं। तो यहाँ पे मैं लगा लूँगी थोड़ा सा कट इस तरीके से, 2 लेयर हैं और यहाँ पर एक लेयर है इस तरीके से। अब जो हमने कट लगाए हैं ना, इनको पकड़कर जब हम इस तरीके से खींचेंगे तो साड़ी फटती जाएगी, बिल्कुल इक्वल फटती है इस तरीके से। आप जरा सा कट लगाकर खींचेंगे ना तो पूरा इक्वल ही कटता फटता चला जाएगा। तो यहाँ देखिए इस तरीके से 4 यहाँ पर लेयर लंबी लंबी बन के तैयार हो गई हैं। तो अब यहाँ पर देखिए मैं इस पे लगा दूंगी छोटा सा कट इस साइड से भी, और इसके जो दूसरा वाला छोर है ना इसका, वहाँ पे भी मैं एक छोटा सा कट लगा दूंगी। और जो नेक्स्ट वाला पार्ट है ना उसमें भी मैं एक छोटा सा इस तरह से कट लगा दूंगी। तो होता है ना जब हम दो पार्ट है उनको एक साथ जोड़ते हैं तो गांठ बन जाती है, जो कि हाथ में भी अच्छी नहीं लगती आती हुई और उस चीज़ों में भी अच्छी नहीं लगती है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैंने एक को दूसरी के अंदर इस तरीके से डाल दिया है। अब जो पीछे वाला पार्ट बच गया है ना, उसमें आगे वाले पार्ट को वापस इस तरीके से डाल दूंगी और देख सकते हैं इस तरीके से नॉट बन के तैयार हो जाएगी। ये देखिए, तो कोई मतलब गांठ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। इस तरीके से जो पूरा कपड़ा है ना हमारे, जो हमने 4 कट लगाए थे उनकी पूरी एक लाइन बना लेनी है, एक चेन बना लेनी है इस तरीके से। तो कोई गांठ का झंझट नहीं है, कोई नॉट नहीं आएगी। इस तरीके से हम इनको जॉइंट कर सकते हैं। तो चारों पूरा जो कपड़ा था वो इस तरीके से मैंने जॉइंट कर लिया है। तो बहुत आसान तरीका है ये। तो ये देखिए पूरा कपड़ा इक्वल कर लिया मैंने, जोड़ लिया है सारा, ठीक है। अब ये देखिए मैं स्टार्टिंग से लूँगी और यहाँ पर इस तरीके से मैंने ऐसे फोल्ड किया है और इसको जैसे हम नॉट लगाते हैं ना ऐसे करना है। ये देखिए ऐसे करना है बस, टाइट से नॉट नहीं लगानी है। ये देखिए स्पेस बचा हुआ है। यहाँ पर देखिए जो छोटा वाला पार्ट है उसको मैं इस तरीके से हाथ में ले लूँगी, दूसरे हाथ में, और जो सीधा हाथ है यहाँ पर देखिए उंगलियों की मदद से मैं जो लेंथ वाला कपड़ा है ना इसको पकड़ूंगी और इस तरीके से जो मेरे उल्टे हाथ में है उसको थोड़ा सा खींचूंगी। तो ये देख सकते हैं, ये देखिए केवल 2 उंगलियों से इसमें काम करना है ऐसे, और इसको पकड़ के खींचना है और यहाँ पर जैसे एक चोटी होती है ना, चोटी बन के तैयार हो जाएगी। ये देखिए, ये उसी तरीके से होता है जैसे हम क्रोशिया करते हैं ना, तो आप में से अगर कोई लोग जानते होंगे क्रोशिया चलाना, तो क्रोशिया भी इस तरीके से काम करता है। तो काफ़ी बड़ी चीज़ है, मोटी चीज़ है, तो हम इस तरीके से हाथ से कर सकते हैं। अब जो पीछे हमारी चोटी बनती हुई जा रही है ना, आप इसको पैर से या किसी चीज़ से दबा सकते हैं और फटाफट ये ना आप देख सकते हैं कितनी लंबी साड़ी है, लेकिन इसमें 5 से 7 मिनट के अंदर पूरी ये इस तरीके से चोटी बन के तैयार हो जाती है। तो देखिए जो एंड पॉइंट आ गया है यहाँ पर इस तरीके से मैं नॉट लगा दूंगी और फिर लास्ट में ये देखिए ये कपड़े को घुमा के वापस मैं एक और बार इसके अंदर इसको घुसा दूंगी, तो ये ना नॉट बन जाएगा पूरा, ये बंद हो गया है यहाँ से, ठीक है। ये देखिए इतनी लंबी यहाँ पर ये चोटी बन के तैयार हो गई है। तो देखिए साड़ी होती है 5 मीटर की और 4 मैंने यहाँ पर ये बनाए हैं, है ना, तो 5 चौक 20 मीटर ये लंबा बन चुका है। अब यहाँ पर देखिए जो स्टार्टिंग वाला पॉइंट था मैंने इसको अंदर की साइड रखा है और यहाँ पर देखिए एक साथ मिलाकर ना मैं ऐसे राउंड नहीं करना है, ओवल शेप है, ओवल शेप में इस तरीके से चोटी बिल्कुल जो है ना सीधी आ रही है, देखिए सीधी करके मैं इसको ऐसे फैला दूंगी। तो बहुत आसान है इसे बनाना, देखने में लगता है ये टफ है लेकिन बहुत आसान काम है। और एक यूनिक चीज़ देखिए हमारे घर में बनके तैयार हो जाती है। और जब हम अपने हाथ से कोई सामान बनाते हैं ना घर का, तो वो देखने में बहुत अच्छी लगती है। और जब कोई बाहर से आता है वो पूछता है ये किसने बनाया, और फिर हम बताते हैं कि हमने बनाया है, तो वो बताने में भी एक प्राउड फीलिंग होती है। तो देख सकते हैं जो बीच वाला एरिया था ना, जो कपड़ा था पूरा, उसको मैंने थोड़ा सा फोल्ड करके उसके साथ जो चोटी है उसके साथ सिल दिया है इस तरीके से। तो टाँके लगाने हैं बस, कोई बारीक सिलाई नहीं करनी है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने जोड़ दिया है उसको। अब यहाँ से एक तिरछी सिलाई करूँगी। जितनी भी चोटियाँ हैं ना इनको इस तरीके से छोटे-छोटे टाँके लगा के आगे को सिलती जाऊँगी। ये देखिए यहाँ से सिल लिया, उसको फिर आगे से ले लिया, फिर जब लास्ट वाली चोटी पे पहुँचूंगी ना फिर वापस यहाँ से हमें वापस घुमा लेनी है। तो इससे क्या होगा, सारी चोटियाँ जो हैं आपस में मिल जाएंगी और एक पूरा जो है ना सीधा एक प्लेटफॉर्म बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से। और घर में देखिए साड़ियाँ तो हमारी रिजेक्ट होती ही हैं, मम्मी की हो गई या फिर हमारी होती हैं कोई, तो उनसे ना ये चीज़ें हम कर सकते हैं। अब देखिए जैसे कि सर्दियों का मौसम है तो ये door mat तो बन ही सकता है, साथ में जैसे कि कहीं बैठना है या कहीं बिछाना है उस तरीके भी ये यूज़ आ सकते हैं। तो ये देखिए पूरा ना मैं इसी तरीके से 8-10 सिलाइयाँ लगा लूँगी ऊपर को जाते हुए फिर नीचे को। इससे क्या होगा, सारी जो चोटियाँ हैं वो अटैच हो जाएंगी एक साथ, पूरा जो अभी खुला हुआ है ना वो एरिया सब बंद हो जाएगा और ये एक पीस बन के तैयार हो जाएगा।
तो ये देखिए, ये मैंने यहाँ पे कर दिया है और ये बन के रेडी हो गया है। इस तरीके से देखिए सारी चोटियाँ जो है ना अटैच हो गई हैं एक दूसरे से, तो ये एक पीस बन के रेडी हो गया है। अब हमें क्या करना है, कोई भी हमारे घर में कोई भी पुराना कपड़ा हो ना, पुरानी पैंट हो गई, पुरानी टी शर्ट हो गई, शर्ट हो गई, कोई भी चीज़ हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक वार्मर है पुराना, वो मैंने ले लिया है और इसके स्लीव्स को कट कर दिया है इस तरीके से। अब मैं इसको काट के ना एक पीस ले लूँगी। तो मैंने बैक वाला पीस लिया हुआ है और यहाँ देखिए इसी तरीके के थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेके मैं इसको कट कर दूँगी। तो आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं, टी शर्ट, शर्ट कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो वार्मर का जो कपड़ा है वो सीधा वाला साइड मैंने नीचे किया है, उल्टा यहाँ पर ऊपर रखा हुआ है। तो देखिए इसको मैं ना कपड़े को फोल्ड करते हुए जाऊँगी, जो इनर का कपड़ा है, और इसके साथ अटैच करती जाऊँगी। ये देखिए मैट के साथ इस तरीके से कच्चा मार के अटैच करती जाऊँगी। तो बहुत ही आसान काम है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। जब ये बना देखा मैंने एक साड़ी से, देखिए कितना बढ़िया यहाँ पर एक मैट बन के तैयार हो रहा है ना। तो देखिए किनारों से तो हमने बीच में किनारों से तो सिलाई लगा ली हमने, लेकिन बीच में नहीं लग पाई है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, 5-5 6-6 टाके ना यहाँ पे चारों तरफ में मैं लगा दूंगी, जिससे कि ये कपड़ा अच्छे से अटैच हो जाए। आप चाहे तो पूरी लेयर भी यहाँ पर बना सकते हैं, लेकिन देखिए इस तरीके से मैंने 4 जगह पे किया है और फिर उसके बाद यहाँ पर बीच में भी मैं 5-6 टाके लगा दूंगी, जिससे कि ये कपड़ा अच्छे से इस पे अटैच हो जाए। और देखिए सिलाई मशीन का कोई काम नहीं है, इसे हम अपने हाथ से बना सकते हैं। अब यहाँ देख सकते हैं मैंने एक दुपट्टा ले लिया है इस तरीके से, ये भी काफ़ी पुराना दुपट्टा है और इसको मैंने 4 से 5 इंच की चौड़ाई में कट कर लिया है। तो देख सकते हैं इस तरीके से एक साइड से फोल्ड करना है, उसको नीचे की साइड डालना है मैट के, फिर ऊपर से इस तरीके से फोल्ड करना है और यहाँ पर हमें सिलाई कर देनी है, टाँके लगा देने हैं। तो इससे क्या होगा, पट्टी ना एक ही बार में लग जाएगी, हमें दो-दो बार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि कई बार हम पट्टी अटैच करते हैं ना, पहले हम सिलते हैं उसको, फिर उसके बाद उसे फोल्ड करके सिलते हैं। तो इसमें क्या होगा, ये एक ही बार में लग जाएगी। तो क्या करना है, कपड़े को पहले नीचे से थोड़ा फोल्ड करना है, फिर मैट के नीचे लगा के ऊपर से फोल्ड कर देना है और उसमें सिलाई लगा देनी है। तो इससे क्या होगा, पट्टी अटैच हो जाएगी और हमें 2 बार सिलाई भी नहीं करनी पड़ेगी। तो कोई भी पुराना कपड़ा, कोई भी पुराना दुपट्टा या कोई भी साड़ी अगर आपके पास एक्स्ट्रा बची है तो आप इस तरीके के मैट बना सकते हैं, जो कि देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। और देखिए दिन भर में हमारे पास टाइम होता ही है थोड़ा बहुत, तो निकाल के अगर ये चीज़ें बन जाए तो काफ़ी अच्छी लगती है। तो इस तरीके से देखिए एक पुरानी बेकार साड़ी से, एक पुराने वार्मर से, एक पुरानी चुन्नी से एक इतना प्यारा देखिए सुंदर सा मैट बन के तैयार हो गया है। तो देख सकते हैं पाइपिंग लगा दी है मैंने पिंक कलर की और ये इस तरीके से बन गया है। आप चाहे तो इसको जैसे टेबल वगैरह पे रख सकते हैं, उसमें अगर कुछ सामान रखना है तो फिर ऐसे रख सकते हैं या एज ए मैट यूज़ कर सकते हैं। और सर्दियों का मौसम है, ये चीज़ें तो बहुत अच्छे से यूज़ में आ जाती है। तो देखिए मुझे तो काफ़ी पसंद आ रहा है, आप भी कमेंट करके बताइएगा आपको ये पसंद आया या नहीं आया, और वीडियो कैसी लगी ये भी ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।